Hello friends, Kiran The Knitter पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही सुंदर डिज़ाइन। फ्रेंड्स, ये पैटर्न आप बहुत सारे प्रोजेक्ट्स पे इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि अपनी जैकेट पे डाल लीजिए, कैप बनाइए, बच्चों के स्वेटर पे डालिए, Shawl, Stole, मफरल वगैरह पे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स ये रिवर्सेबल पैटर्न है, आपका उल्टी साइड से भी ये सेम दिखेगा, यानी कि इसकी उल्टी और सीधी साइड बिल्कुल भी नहीं है, दोनों तरफ से आप इस पैटर्न को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो रिवर्सिबल आपके प्रोजेक्ट होते हैं, दोनों तरफ से आपको देखने होते हैं, तो आप उस पर ये ट्राई कर सकते हैं। थोड़ा सा बुनने में ये टफ है, टाइम लगता है इसको बुनने में, इसीलिए फ्रेंड्स इसमें आप मोटी वाली सिलाइयाँ यूज़ करेंगे इस पैटर्न के लिए। ये देखिए आठ नंबर की सिलाई है, चार नंबर की सिलाई है, ऐसे मोटी वाली सिलाइयाँ इसमें यूज़ कीजिएगा, थोड़ा खुल के आएगा पैटर्न और सुंदर लगेगा। और एम एम में भी दिखा देती हूँ, ये देखिए ये छः एम एम की है और ये चार एम एम की। तो फ्रेंड्स ये जो मैंने पैटर्न बनाया है ये मैंने नौ नंबर की सिलाई पे बनाया है, तो आप देख सकते हैं कि नौ पे भी बहुत गफ सा ये आ रहा है। तो आप इसको आठ पे ऐसे जो मोटे वाली सिलाइयाँ हैं और भी मोटी सिलाई पे आप इसको बनाइए तो और भी सुंदर बन के आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बुनने में ये इजी है, वूल इसमें थोड़ी ज़्यादा लगती है। तो चलिए बुनना स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए लिए है मैंने ये नौ फंदे। ये जो पैटर्न है ये ओड नंबर पे चल चल पड़ता है। ओड नंबर यानी कि दो से डिवाइड ना होने वाला कोई भी नंबर के फंदे आप इसमें डाल सकते हैं। और मैंने ये जो पैटर्न है ये नौ नंबर की सिलाई में देखिए डाला है। तो आप इसको जैसे मैंने आपको बताया है कि आठ पे भी डाल सकते हैं, इसको आप चार पे भी डाल सकते हैं। जितनी मोटी सिलाइयाँ होंगी उतना ये पैटर्न अच्छा बन के आएगा। तो चलिए बुनना स्टार्ट करते हैं इसको। देखिए फ्रेंड्स, इसके फंदे जो हैं आप किसी भी साइड के लगा सकते हैं और वेरी फर्स्ट रो से इसको स्टार्ट कर सकते हैं। तो चलिए बुनना स्टार्ट करते हैं। तो इसमें हम रॉन्ग और राइट साइड नहीं बोलेंगे, ये किसी भी साइड से आप स्टार्ट कीजिए। ये इसकी बेसिक रो है, एक हमें बेसिक रो डालनी पड़ेगी। तो बेसिक रो हम कैसे डालेंगे, पहला फंदा हमारा देखिए इसमें उल्टा रहेगा। अब देखिए कैसे बुनेंगे, ये वाला फंदा है जो इसके आगे से ऐसे सिलाई डालते हुए हम बुनेंगे ऐसे। एक बार बुन लिया। अब यहाँ पे ए, फंदे के आगे से हमने सिलाई डाल के बुना है, इसको हमने छोड़ना नहीं है फंदे को, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर ये वाला फंदा बुनेंगे। देखिए ऐसे।
ये दो फंदे जो मैंने आपको बुन के दिखाए हैं ये उल्टा है और ये आपने जो इसके तीन फंदे बनाए हैं ऐसे ही आपको ये बेसिक रो में बनाते जाना है। ये देखिए उल्टा फंदा ऐसे बुन लेंगे एक। अब यहाँ पे ये फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे, एक फंदा निकाल के लाएंगे, इसको लूज़ रखेंगे। जितना लूज़ रखेंगे उतना डिज़ाइन सुंदर आएगा। अपनी तरफ धागा ले आएंगे और इस फंदे को हम बुन लेंगे ऐसे। तो एक फंदे से आपके तीन फंदे बन चुके हैं। ये फिर से ऐसे करेंगे, अपनी तरफ लाएंगे, उल्टा फंदा बुनेंगे और यहाँ पे ये देखिए इस फंदे को नहीं बुनना, फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालनी है। तो यहाँ पे फंदा निकाल के लाए हम, धागा अपनी तरफ लाए और फिर इस फंदे को बैक लूप से ऐसे बुन दिया। देखिए ऐसे। अब हम फिर से एक फंदा उल्टा बुन लेंगे और फिर से वैसे करेंगे। ये देखिए फंदे के आगे से यहाँ पे सिलाई डालेंगे, एक फंदा निकाल के लाएंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे, फिर इस फंदे को बैक लूप से बुनेंगे। तो ये फ्रेंड्स हमारी बेसिक रो है जो आपको किसी भी तरफ से बुननी, बुन सकते हैं आप, जैसे उल्टी साइड से बुन सकते हैं, सीधी साइड से भी, फंदों का इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो ये बेसिक रो जो है ये हमारी कंप्लीट होती है इसमें। देखिए फ्रेंड्स अब हमारी पहली सिलाई इसमें आएगी, रो वन आएगी। तो कैसे करेंगे, पहला फंदा देखिए आप उल्टा बुन लीजिए, कैसे भी कर लीजिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो उल्टा ही बुनते हैं हम इसमें, इस सिलाई में ये उल्टा बुन लिया। फिर देखिए हमारा तीन फंदे हैं, जो हमने एक फंदे के तीन फंदे बनाए हैं, तो इनको तीनों को एक साथ बुनते हुए ये देखिए ऐसे उल्टा इनको तीनों को एक साथ बुनेंगे और तीन का एक कर देंगे। देखिए ऐसे। फिर धागा पीछे की ओर ले जाएंगे। ये आपका सिंगल फंदा है जो आपने उधर से उल्टा बुना है, तो इसमें क्या करेंगे, देखिए ऐसे इसके यहाँ से फंदा निकाल के लाएंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे और फिर इस फंदे को बुन देंगे। ये सिंगल फंदा है, देखिए ऐसे। अब ये पैटर्न ऐसे इधर से चलेगा। अब यहाँ पे धागा आगे ला के ये तीन फंदे हैं जो आपने बनाए हुए हैं, तीन का एक कर दीजिए उल्टा बुनते हुए ऐसे, और पीछे की तरफ धागा लेके जाएंगे। ये देखिए ये सिंगल फंदा है आपका, उधर से आपने ये उल्टा बुना है तो इधर से सीधा दिखेगा। तो इस फंदे के यहाँ से सिलाई डालते हुए, जैसे हमने उधर पैटर्न बनाया था ऐसे ऐसे लूज़ रखेंगे फंदा, धागा अपनी तरफ लाएंगे और बैक लूप से इसको बुन देंगे ऐसे, यानी कि एक फंदे के तीन फंदे बन गए। फिर धागा अपनी तरफ लाएंगे, ये तीन फंदे जो बनाए हुए हैं तीन का एक करेंगे उल्टा बुनते हुए।
मोटी सिलाइयों पे बुनिए, बहुत बढ़िया आएगा अपने मफरल के लिए, Shawl/Stole के लिए। पीछे की तरफ धागा लेके जाएंगे, ये देखिए ये सिंगल फंदा है आपका, यहाँ से सिलाई डालेंगे, इसके तीन फंदे बनाएंगे। देखिए एक बना लिया मैंने, धागा अपनी तरफ लाएंगे, इससे दो बन गए, ऐसे जब जाएगा तो फिर यहाँ पे इसको जब बुनेंगे बैक लूप से तो ये तीन फंदे हमारे बन गए। देखिए ऐसे। फिर धागा अपनी तरफ लाएंगे, ये देखिए एक फंदे के जो तीन फंदे बनाए हुए हैं उनको ऐसे बुन देंगे, उल्टा तीन को एक कर दिया और लास्ट फंदा ये उल्टा बुन लेंगे। तो यहाँ पे रो वन पहली सिलाई हमारी कंप्लीट होती है। अब आते हैं इसकी हम दूसरी सिलाई में। तो दूसरी सिलाई देखिए कैसे बुनेंगे। ये वाला पहला फंदा है जो आपका, इसको उल्टा बुन लीजिए ऐसे। देखिए ये उल्टा बुन लिया। अब यहाँ पे ये देखिए ये आपने पीछे से तीन का एक करा हुआ है, तो इसको हम वैसे ही बुनेंगे, फिर से इसके तीन फंदे बनाएंगे। तो यहाँ पे इस फंदे के यहाँ से डालेंगे, सिंगल फंदा है ये, इस इस साइड में धागा अपनी तरफ लाएंगे और इसको बैक लूप से बुन देंगे। देखिए ऐसे। अब यहाँ पे आगे जो है आपके तीन, एक फंदे के तीन फंदे बनाए हुए हैं, तो इनको उल्टा बुन देंगे हम, तीन का एक करेंगे। बस थोड़ा सा फ़र्क आता है, बाकी बुनने का तरीका वैसे का वैसे है। देखिए ऐसे धागा पीछे की ओर ले जाएंगे, यहाँ पे फिर से ये देखिए दिख जाएगा आपको, उधर से आपने तीन का एक कर रखा है, सिंगल फंदा है ये। सिंगल फंदे पे यहाँ पे डालेंगे, लूज़ रखेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे और इसको बैक लूप से बुन देंगे। देखिए ऐसे धागा अपनी तरफ लाएंगे, ये देखिए तीन फंदे आपस में इकट्ठे दिखेंगे आपको, इसका उल्टा बुनते हुए तीन का एक कर देंगे। बहुत ही इजी। देखिए ऐसे ये सिंगल फंदा दिख रहा है ये आपको, ये वैसे ही बनाएंगे, लूज़ रखेंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे और इसको बैक लूप से बुन देंगे। देखिए ऐसे एक के तीन बन गए। अब तीन फंदे हैं, देखिए फिर से उधर से जो बना रखे हैं हमने तीन का एक करेंगे उल्टा बुनते हुए। ये दिखने में बहुत सुंदर लगता है पैटर्न। आप छोटे प्रोजेक्टों पे इसको इस्तेमाल कीजिएगा क्योंकि थोड़ा बनने में इसमें टाइम लगता है। ये देखिए ये सिंगल फंदा है, यहाँ पे डालेंगे और धागा अपनी तरफ लाएंगे और बैक लूप से बुन देंगे, तो ये एक फंदे के तीन फंदे बन गए। देखिए ऐसे धागा अपनी तरफ लाएंगे और लास्ट वाला फंदा ऐसे उल्टा बुन देंगे। तो फ्रेंड्स बेसिक रो को छोड़ के हमने इसमें दो सिलाइयाँ डाल ली हैं।
देखिए फ्रेंड्स, दो सिलाइयाँ हमारी इसमें कंप्लीट हो चुकी हैं। ये आपका पैटर्न आना स्टार्ट हो गया है। इधर से देखेंगे तो सेम पैटर्न है, दोनों तरफ से एक जैसा पैटर्न बन के आएगा। तो आपको इसमें क्या करना है, मैंने दो जो दो सिलाइयाँ आपको बुन के बताई हैं, रो वन और रो टू, आगे आगे आपको डालते जाना है इन दो सिलाइयों को, तो आपका ऐसा ऐसा जो पैटर्न है आगे चलता जाएगा। इसमें मैंने पहले भी आपको बताया है कि वूल इसमें थोड़ी ज़्यादा लगेगी और सिलाइयाँ फ्रेंड्स आपको मोटी यूज़ करनी है। जितनी मोटी सिलाई होगी उतना सुंदर, उतना लूज़ पैटर्न बनेगा और आपके Shawl/Stole मफलर के लिए बहुत सुंदर रहेगा। तो फ्रेंड्स अब आप भी बना के देखिए इस पैटर्न को, बहुत सुंदर पैटर्न है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, तो थोड़ा खुला खुला आएगा मोटी सिलाइयों पे। तो अब आप भी बनाइए और please subscribe, like and share. Thank you.